Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे एक बड़ी आसान सी मिठाई जिसको हम घर पर बड़ी ही आसानी से तैयार कर सकते हैं और ये सभी को खाने में बहुत टेस्टी लगती है और इसको बनाना भी बहुत आसान है। जब कभी मीठा खाने का मन हो तो हम इसको केवल 10-15 मिनट में ही बना करके तैयार कर सकते हैं और बच्चे बूढ़े सभी को ये बहुत पसंद आती है। और इसके लिए हमें कुछ ख़ास ज़्यादा चीज़ों की भी ज़रूरत नहीं होती है। जो चीज़ें घर पर आराम से अवेलेबल हो जाती हैं उन्हीं चीज़ों से हम इस मिठाई को बनाएंगे। तो मिठाई को बनाने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर लीजिए और अपने मित्रों और परिजनों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो वीडियो शुरू करते हैं। इसके लिए हमने लिया है कुल एक कटोरी दूध, एक कटोरी नारियल का बुरादा, एक कटोरी मलाई, फ्रेश मलाई जो घर की है, और एक कटोरी ही हमने लिया है इसमें मिल्क पाउडर। और जो थोड़ी सी दूध हमने लिया है उसके अंदर थोड़े से हम डाल देंगे केसर के धागे, एक अच्छी खुशबू और अच्छा कलर देने के लिए। इन सभी चीज़ों को हम एक तरफ रखेंगे और अब शुरू करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहले हम एक मिक्सी का जार लेंगे। उसके अंदर हमने जो एक कटोरी मलाई ली है, घर की फ्रेश मलाई है, और उसके अंदर हमने जो मिल्क पाउडर लिया है वो डालेंगे। साथ ही हम जो मलाई हमने ली थी उसमें आधी कटोरी दूध डाल करके अच्छे से इनको मिक्सी में हम मिला लेंगे। दूसरी तरफ हम लेंगे एक कढ़ाई। कढ़ाई में हम डालेंगे एक चम्मच के करीब घी और इसके अंदर हम जो नारियल का जो हमारा बुरादा है उसको हम हल्का सा भून लेंगे। इसमें ज़्यादा घी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि नारियल के बुरादे में अपना खुद का थोड़ा सा ऑयल होता है। और इसको हम धीमी आंच पर इसका कलर चेंज ना होने तक थोड़ा सा भून लेंगे। और कई लोग घर में नारियल के बुरादे को भून कर भी रखते हैं, तो इस टाइम पर उसको भूनने की ज़रूरत नहीं है। मैं ज़्यादातर बुरादे को भून करके रख लेती हूँ, उससे एक स्मेल भी नहीं आती है और काफ़ी दिन तक चल जाता है। अब इसके अंदर हमने जो मिश्रण बनाया है उसको हम डालेंगे और इसे लगातार चलाते हुए हम पकाएंगे। और इसको हमने धीमी आंच पर ही पकाना है, मीडियम आंच कर सकते हैं, वो ज़्यादा तेज़ आंच पर हम नहीं पकाएंगे क्योंकि ज़्यादा तेज़ आंच पर अगर हम पकाते हैं तो नारियल का बुरादा जो है वो सॉफ्ट नहीं होगा और नीचे जलने के भी इसके आसार रहते हैं। तो मिक्सी में जो लगा हुआ मिश्रण था हमने उसको भी थोड़ा सा दूध डाल करके इसमें मिला लिया है।
और इसको हम अब लगातार चलाते हुए पकाएंगे, इसको गाढ़ा होने तक। ये थोड़ा सा जब तक गाढ़ा ना हो जाए हम इसको लगातार चलाते हुए पकाते रहेंगे। और इस प्रक्रिया को होने में लगभग पाँच मिनट ही लगते हैं, ज़्यादा लंबा समय इसमें नहीं लगता है। इसके साथ ही अब ये देखिए हमारा मिश्रण थोड़ा सा गाढ़ा होने लग गया है। अब हम इसके अंदर डालेंगे थोड़ा सा इलायची का पाउडर अच्छी सी खुशबू के लिए। और जो हमने केसर दूध के अंदर मिलाया था, थोड़ा सा केसर दूध के साथ हम इसमें मिला लेंगे और थोड़ा सा केसर जो है हम रख देंगे बाद में डेकोरेशन के लिए। इसके साथ ही हमने जो इसमें चीनी ली है, बूरा खांड जो भी आपने यूज़ किया है उसको लेकर के मिलाएंगे और इसको लगातार चलाते हुए पका लेंगे। और इस क्रिया को ज़्यादा समय नहीं लगता है और ये जब तक गाढ़ा ना हो जाए, एक अच्छा जैसे Barfi या लड्डू बनाने का डो टाइप जैसे जब तक ना बन जाए तब तक हम इसको चलाते रहेंगे और किनारों से उतार के इसको बनाते रहेंगे। अब ये देखिए हमारा मिश्रण ये थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है और कढ़ाई भी जो है अपने किनारे छोड़ने लग गई है, कहीं से भी चिपका हुआ ये नहीं लग रहा है। तो अभी लगभग हमारा ये मिश्रण बन कर के तैयार है। और वीडियो अगर आपको पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाते हैं। तो अभी वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। तो अभी हम लेंगे एक बर्तन, प्लेट, कटोर, प्लेट या थाली जो भी आपके पास अवेलेबल हो, उसमें हमने थोड़ा सा घी लगा करके हमारे जो मिश्रण है इसको फैला करके इसमें रख देंगे, थोड़ा सा ठंडा होने के लिए, इसको सेट करने के लिए। तो ये लीजिए हमने अपने इस मिश्रण को अच्छे से सेट होने के लिए रख लिया है, इसको एक अच्छी सी शेप दे दी है। अब हम इसके ऊपर अपनी स्वाद के अनुसार, अपनी इच्छा के अनुसार कुछ भी ड्राई फ्रूट इसमें हम डालेंगे। इसमें मैंने थोड़ा सा नारियल का बुरादा ऊपर से डाल दिया है, देखने में अच्छा और खाने में टेस्टी लगता है। और साथ ही काजू, बादाम या जो भी आप ड्राई फ्रूट इसमें पसंद करें वो डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर खाली बादाम का ही इस्तेमाल कर रही हूँ। और यदि आपके पास ड्राई फ्रूट हो तभी आप इसमें डालें, अगर आपके पास नहीं हो तो आप उस चीज़ को स्किप भी कर सकते हैं। और इसको Spatulla की सहायता से इस तरह से दबा दबा के इन ड्राई फ्रूट्स को इसके अंदर कर देंगे ताकि ये ऊपर निकले ना। और अब हम लेंगे 10-15 मिनट इसको सेट होने में लग जाते हैं। जब ये ठंडा हो जाएगा, अगर आपको ज़्यादा जल्दी है तो आप इसको फ्रिज में रख कर के ठंडा कर सकते हैं, नहीं तो 10-15 मिनट में ही ठंडा हो जाता है। और उसके बाद हम इसके पीसेस कट कर लेंगे। और जो हमने थोड़ा सा केसर दूध बचा के रखा था उसकी इस तरह से डॉट हम इसके ऊपर सजा सकते हैं। इसमें केसर थोड़ा हल्का कम दिख रहा है क्योंकि केसर की मात्रा मुझे लगता है दूध में थोड़ी कम रह गई थी। तो आप चाहें तो इसमें थोड़ा और कलर मिला सकते हैं, लेकिन कलर खाने के लिए अच्छा नहीं होता, तो इसलिए मैंने ओरिजिनल केसर का ही इस्तेमाल किया है। और ये लीजिए हमारी nariyal ki barfi बन करके तैयार है। वीडियो अगर पसंद आई हो तो इसको लाइक शेयर अवश्य करें। तो मिलते हैं अगली किसी इसी तरह की इंटरेस्टिंग सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।